कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है prime tv पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं PRIME DEBATE. मैं हूं नितिन कुमार। उत्तर प्रदेश में जिस तरह से लगातार जाड़ा बढ़ रहा है, लगातार तापमान गिर रहा है, ओस कोहरा बढ़ रहा है, उसी बीच राजनीतिक पारा जो है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। ठंड का पारा जो है, तापमान जो है वो लगातार नीचे हो रहा है और राजनीतिक पारा जो है वो लगातार ऊपर हो रहा है। कभी दल बदलने की प्रक्रियाएं चल रही हैं, कुछ बड़े सीनियर लीडर अपने पूरे अमले के साथ दूसरे राजनीतिक दलों में चले जा रहे हैं 4-4 साल 5-5 साल बिताने के बाद, और ये कह रहे हैं कि मौजूदा सरकार जिसमें मैं हिस्सा था, जहां मैं मंत्रालय संभाल रहा था, दरअसल वो दलितों की, शोषितों की, पिछड़ों की बात नहीं सुनते हैं, उनका हक मारते हैं। ये प्रक्रिया दोनों तरफ चल रही है। कहीं मौजूदा सत्ता दल राजनीतिक परिवार के सदस्यों को अपने साथ जोड़ ले रहा है, लेकिन जनता के मुद्दों पर चर्चा होना अभी भी बहुत जरूरी है। हालांकि विपक्षी दलों की तरफ से कोशिश करी जा रही है कि वो जनता के मुद्दों को उठाए, चाहे कांग्रेस की बात करें तो किसानों के मुद्दे पर चर्चा हो रही है, बिजली के मुद्दे पर चर्चा हो रही है, युवाओं के बेरोजगारी के मुद्दे पर चर्चा हो रही है। समाजवादी पार्टी भी लगातार इन मुद्दों को उठाने में लगी हुई है। महंगाई को लेकर वो चर्चा कर रहे हैं, वो पुरानी पेंशन को लेकर चर्चा कर रहे हैं, कई सारी चीजों को लेकर चर्चा कर रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर सत्ता में आ गए, अगर सरकार में आ गए तो स्थितियों को बेहतर कर देंगे, समस्याओं को दूर कर देंगे, जनता को तोहफा मिलेगा, जनता भी सोचेगी कि हाँ एक बेहतर सरकार चुनी है। और सत्ता दल की बात करें तो सत्ता दल की तरफ से जो उन्होंने बीते 5 साल या 7.5 साल जो भी काम केंद्र से लेकर प्रदेश तक हुआ है उसकी गिनती गिनाई जा रही है, बताया जा रहा है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ और कैसे बेहतर हम करेंगे अगर सत्ता में आ गए तो। हमने जो कर दिया वो बीती सरकारें नहीं कर सकती थी, वो सोच भी नहीं पा रही थी उस चीज पर, और इसी वजह से उन्होंने किया भी नहीं। तो आरोप प्रत्यारोप का जो सिलसिला है वो विपक्ष से लेकर सत्ता तक चल रहा है, एक दूसरे पर छींटाकशी का जो दौर है वो भी चल रहा है डिजिटली माध्यम से, क्योंकि आजकल तो कोविड काल को देखते हुए चुनाव आयोग ने भी कहा है कि जो रैलियां हैं वो डिजिटल माध्यम से ही होंगी। तो डिजिटल माध्यम से रैलियां भी हो रही हैं और एक दूसरे पर प्रहार करने की कोशिश भी डिजिटल माध्यम से करी जा रही है। इस बीच जो पार्टियों के प्रमुख हैं, जो उत्तर प्रदेश में मेन फेस हैं अपने अपने राजनीतिक दलों के, और जिनके ऊपर सबसे ज्यादा उम्मीद राजनीतिक दलों की है, उनकी सीटें भी कंफर्म होना शुरू हो चुकी हैं।
सबसे पहले मुख्यमंत्री YogiAdityanath जो गोरखपुर के हैं, मुख्यमंत्री के कार्यकाल का 5 साल उन्होंने उत्तर प्रदेश में बिताया है, उनकी सीट कंफर्म होती है गोरखपुर सदर सीट। ये गोरखपुर सदर सीट वो सीट है जहां से बीजेपी 1967 के बाद से नहीं हारी। अभी बीते 4 साल से लगातार वहां पे राधा मोहन दास अग्रवाल मौजूदा विधायक जीतते हुए आए हैं, जिससे साफ साबित होता है कि बीजेपी वहां पर काफी मजबूत है। Agarwal vote bank, OBC vote bank वहां पर काफी मजबूत है, कायस्थ वोट बैंक वहां पर काफी मजबूत है और वो बीजेपी के खाते में, राधा मोहन दास अग्रवाल के खाते में गिरता आया है। लेकिन इस बार बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया। हालांकि बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा था कि जो पार्टी विरोधी गतिविधियों में जो नेता विधायक शामिल रहा है उसका टिकट काटा गया है। राधा मोहन दास अग्रवाल अपने क्षेत्र के विकास को लेकर के पीडब्ल्यूडी के खिलाफ आवाज उठाते रहे, सरकार से नाराज दिखे और उसका खामियाजा शायद उन्हें भुगतना पड़ा और उनका टिकट काट दिया गया। देखना यह होगा कि क्या राधा मोहन दास अग्रवाल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ सामने खड़े होते हैं या नहीं होते, ये तो समय बताएगा। समाजवादी पार्टी ने कहा कि दरवाजे खुले हुए हैं, अगर वो आए तो हम कोशिश करेंगे, हम सोचेंगे और उन्हें प्रत्याशी के रूप में उतारेंगे। अब ये राधा मोहन दास की अपनी राजनीतिक सोच है कि वो आगे क्या करेंगे। अटकलें हैं सिर्फ ये कि वो सपा में आ सकते हैं, अभी तक मोहर नहीं लगी है। अगर वो पार्टी के साथ रहेंगे तो जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को सपोर्ट करेंगे, और अगर वो पार्टी के विरोधी होंगे तो वो दूसरे राजनीतिक दल के सहारे अपनी राजनीतिक जमीन वहां पर तलाशेंगे और उस पर प्रत्याशी के रूप में खुद को उतार देंगे। लेकिन बात हो रही है प्रत्याशी की, वो भी अगेंस्ट प्रत्याशी की, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ। तो आज आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने वहां से अपना नाम डिक्लेयर कर दिया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ गोरखपुर की सदर सीट से वो चुनाव लड़ेंगे। अब वहां का जो समीकरण है वो क्या कहता है वो मैं इस डिबेट के जरिए आपको बताने की और जानने की कोशिश करूंगा कि क्या आजाद समाज पार्टी का जो वोट बैंक है, कोर वोट बैंक, वो दलित वोट बैंक है, क्या उस सीट पर इतना अहम है कि चंद्रशेखर वहां से टक्कर दे सकते हैं। हालांकि चंद्रशेखर ने पहले कोशिश की अखिलेश यादव से बात बन जाए, सीटों को लेकर के गठबंधन हो जाए, लेकिन अखिलेश यादव कुछ चीजों को लेकर तैयार नहीं हुए, मनमाफिक सीटें नहीं मिली और उसी वजह से चंद्रशेखर आजाद ने अपना रास्ता बदल लिया और ये कहा कि अब अखिलेश हमें 100 सीट भी दे दे तब भी हम सपा के साथ नहीं जाने वाले, हम 401 सीट पर उत्तर प्रदेश में अपने प्रत्याशी उतारेंगे। 2 सीट उन्होंने ओम प्रकाश राजभर और स्वामी प्रसाद मौर्य के लिए छोड़ दी।
उसके अलावा अब से थोड़ी देर पहले अखिलेश यादव की सीट पर भी कहीं ना कहीं कंफर्मेशन हो चुका है। अखिलेश यादव ने मैनपुर की एक प्रमुख करहल विधानसभा सीट है, वहां से खुद को प्रत्याशी के रूप में घोषित करने के लिए सोच रखा है। अभी ये कंफर्मेशन नहीं है क्योंकि पार्टी की तरफ से औपचारिक ऐलान नहीं हुआ है कि अखिलेश यादव वहां से प्रत्याशी होंगे या नहीं होंगे। उन्होंने ये बता दिया है, ये उम्मीद लगाई जा रही है और लगभग चीजें कंफर्म भी हैं कि करहल विधानसभा सीट से अखिलेश यादव प्रत्याशी होंगे। गोरखपुर से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, गोरखपुर की सदर सीट बीजेपी के लिए सेफ सीट, और मैनपुरी की यूपी मध्य की ये जो करहल सीट है ये सपा के लिए सेफ सीट है। 1993 से अब तक समाजवादी पार्टी वहां से 7 बार जीत के आई है। पिछली बार अगर हम देखें तो कंटिन्यू कई सारे चुनाव वहां से समाजवादी पार्टी ने जीते हैं। 1.5 लाख से ज्यादा वहां पर यादव वोट बैंक है। और कहा जाता है कि समाजवादी की जब सरकार थी उत्तर प्रदेश में, अखिलेश यादव जब मुख्यमंत्री थे, तो इस विधानसभा सीट पर बहुत ज्यादा फोकस किया गया था और यहां बेहतर विकास की बयार को बहाया गया था। कारण क्या है नहीं पता, लेकिन कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ ये कहते हैं कि यहां पर यादव वोट बैंक ज्यादा है, इस वजह से इनका कायाकल्प ज्यादा हुआ है और इसी वजह से अखिलेश यादव ने ये सेफ सीट चुनी है कि वो वहां से चुनाव लड़ेंगे। ये हो गई 3 प्रमुख पार्टियों की बात। मायावती ने पहले कह दिया कि वो चुनाव नहीं लड़ने वाली इस बार उत्तर प्रदेश में। और उसके अलावा अब हम बात करें कांग्रेस की और आम आदमी पार्टी की, तो कांग्रेस ने भी अभी तक अपना ना तो मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किया है, ना उन्होंने ये बताया है, ना कोई हिंट दिया है कि आखिर मुख्यमंत्री के रूप में उत्तर प्रदेश में वो किसे उतारने वाले हैं। हाँ, वो लड़कियों के मुद्दे पर, महिलाओं के मुद्दे पर, महिला अपराध के मुद्दे पर उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ रहे हैं, किसान के मुद्दे पर उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ रहे हैं। केंद्र जो कांग्रेस शासित प्रदेश है वहां के मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश आकर के कांग्रेस की नीतियां और उत्तर प्रदेश सरकार की कमियों के बारे में बता रहे हैं, लेकिन ये सब ये नहीं बता रहे कि आखिर कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, क्या प्रियंका गांधी होंगी या कोई और होगा, ये कंफर्म नहीं हुआ है, ना बताया जा रहा है। तो यहां पर अभी भी अटकलों का जो बाजार है कांग्रेस में वो गर्म है। लेकिन अब कांग्रेस को सोचना पड़ेगा कि फर्स्ट फेज की जो वोटिंग की तारीख है वो काफी नजदीक आ गई है और ऐसे में अगर मुख्यमंत्री का फेस डिक्लेयर नहीं होता है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को इससे ज्यादा समस्याएं हो जाएंगी। उधर बीजेपी ने आज एक और बड़ी सेंधमारी कांग्रेस में कर दी। समस्याएं पहले कांग्रेस के लिए कहा जा रहा संगठन मजबूत नहीं है, प्रत्याशी नहीं ढूंढने मिल रहा है और सेंधमारी का दौर भी जो है वो लगातार कांग्रेस के साथ चल रहा है। पहले हरेंद्र मलिक वाला मामला देखा होगा आपने, पंकज मलिक वाला मामला आपने देखा होगा, और आज प्रियंका मौर्य जो कि कांग्रेस की पोस्टर गल रही हैं, लड़की हूं लड़ सकती वाली, उनका टिकट कट गया और उसकी नाराजगी की वजह से वो आज कांग्रेस छोड़ करके बीजेपी चली गई, तो ये भी एक माइनस पॉइंट जो है वो कांग्रेस के लिए हो गया। अब आगे क्या होगा कांग्रेस का, आगे कैसी रणनीति बनाई जाएगी, लेकिन इन सबके बीच में उन्हें यह सोचना जरूरी है कि जो सीएम कैंडिडेट का फेस है उस पर एक बार विचार विमर्श कर लिया जाए, चर्चा कर ली जाए और उसे डिक्लेयर कर दिया जाए। अगर डिक्लेयर कर देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा कांग्रेस के लिए, उनके संगठन के लिए, उनके लोगों के लिए। विदाउट फेस चुनाव लड़ना, वो भी उस पार्टी के लिए जो एक लंबे समय से उत्तर प्रदेश में जीत के नहीं आई है, उनके लिए दिक्कत हो सकती है। ये मेरा नजरिया और कुछ राजनीतिक विशेषज्ञों का कहना है। लेकिन अब कांग्रेस क्या सोचती है ये तो वही बताएं। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश में जो गठबंधन से जुड़े हुए कुछ राजनीतिक दल हैं, जिसमें निषाद पार्टी है, जिसमें सुभाषपा है, हम उनका पक्ष भी जानने की कोशिश करेंगे कि अब आगे की रणनीति क्या है, क्योंकि फर्स्ट फेज की वोटिंग की तारीख जो है वो काफी नजदीक है। राजनीतिक पारा लगातार गर्म है उत्तर प्रदेश में। ऐसे में आरक्षण का मुद्दा सबसे अहम है, सभी राजनीतिक दलों की तरफ से कहा जा रहा है। ये कहा जा रहा है सत्ता दल वालों में, जो सत्ता दल छोड़ के दूसरे पार्टी में आए, वो कह रहे हैं कि शोषितों का शोषण उत्तर प्रदेश की सरकार में बीते 5 साल में हुआ है। तो यहां पर जो राजनीतिक दल निषाद समाज हो गया या ओबीसी समाज से बीजेपी के साथ है, वो क्या रणनीति बना रहा है, इसके बारे में विचार करेंगे। और इसके अलावा विपक्षी दलों की तरफ से अगर वो सरकार में आते हैं तो किन मुद्दों को लेकर के वो इन आरक्षण की लड़ाई को लड़ने वाले हैं, इन सब मुद्दों पर मैं चर्चा करूंगा। फिलहाल कुछ बयान सुनिए और उसके बाद इस डिबेट को हम आगे बढ़ाते हैं।
सबसे बड़ा फैसला समाजवादी पार्टी का जो घोषणा पत्र में शामिल होने जा रहा है, पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया जाएगा। 2005 से पूर्व कर्मचारियों को मिलने वाली पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू की जाएगी। उसके लिए किस तरीके से लागू होगी, फाइनेंशियल एक्सपर्ट जो जानकार लोग हैं उनसे राय मशवरा किया गया है। किस तरीके से कॉर्पस फंड क्रिएट किया जाएगा उसका भी इंतजाम समाजवादी सरकार में होगा।
देखिए, मैं ये मानता हूं कि समाजवादी पार्टी में भगदड़ मची हुई है। समाजवादी पार्टी के सारे दावे खोखले थे। समाजवादी पार्टी समाप्त पार्टी की ओर बढ़ रही है। समाजवादी पार्टी का गठबंधन केवल अपराधियों, माफियाओं, गुंडों और दंगाइयों के बलबूते चुनाव के मैदान में आना चाहता था और उन्हीं के बल पर चुनाव लड़ना और जीतना चाहता था। जनता बहुत समझदार है और उत्तर प्रदेश की जनता ने ठाना है फिर से कमल खिलाना है।
तो इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जो हमारे मेहमान हैं वो सभी जुड़ गए हैं। सबसे पहले उनसे आपको रूबरू कराता हूं और उसके बाद इस चर्चा को मैं शुरू करूंगा। देशबंधु दीक्षित हमारे साथ बीजेपी से जुड़े हुए हैं, मीसम जैदी समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं, संजय सिंह साहब हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, इसके अलावा दयाराम भार्गव हमारे साथ सुभाषपा से जुड़े हुए हैं और शिखर अग्रवाल निषाद पार्टी से जुड़े हुए हैं। आप सभी मेहमानों का आज की डिबेट में बहुत बहुत स्वागत है। अपना समय देने के लिए आप लोगों ने बहुत कीमती समय इस चुनाव के दौरान मुझे दिया है। सबसे पहले मैं देशबंधु जी के पास चलना चाहूँगा। देशबंधु जी, अखिलेश यादव का टिकट लगभग फाइनल हो चुका है। अब से थोड़ी देर पहले पता चल रहा है कि मैनपुरी की करहल सीट से वो चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि वो समाजवादी पार्टी के लिए सबसे सेफ सीट कही जाती है। आप इस सीट को किस नज़रिए से देखते हैं, इस फैसले को किस नज़रिए से देखते हैं? दूसरी तरफ आपकी जो दूसरी प्रमुख विपक्षी पार्टी है कांग्रेस, उन्होंने अभी तक अपना सीएम कैंडिडेट फाइनल नहीं किया है। क्या कहना है इस पर आपका? और तीसरी अहम चीज़ यह है कि अखिलेश यादव ने ये आज कहा है कि वो पुरानी पेंशन बहाल कर देंगे सत्ता में आ गए तो। बिजली वाला मामला उन्होंने बताया है कि बिजली के लिए भी 300 यूनिट बिजली जो है वो मुफ्त दी जाएगी सरकार में आने के बाद। एक फार्म भरवा रहे हैं वो, शायद आपने भरा हो। तो ये सारे मुद्दे हैं, इन मुद्दों पर बीजेपी किस तरह से खुद को तैयार देख रही है और क्या है रणनीति आप लोगों की?
देखिए नितिन जी, जैसा कि आपने मुद्दा छेड़ा, तो भारत एक संवैधानिक देश है और चुनाव का ये लोकतंत्र का जो पर्व है उसमें जो भी प्रत्याशी हैं, सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष को मेरी शुभकामनाएं।
हम्म हम्म हम्म
यह उनका विवेक है कि वो किस सीट से चुनाव लड़ें।
हम्म
लेकिन जैसा कि अभी आपने थोड़ा संदर्भ में छेड़ा कि आजमगढ़ जो हॉट स्पॉट सीट थी, जहां के वो इस समय सांसद वर्तमान में हैं, वहां आपने देखा कि पिछले 5 साल में जनता जो है त्राही त्राही कर रही, वो अपने सांसदों को ढूंढ भी रही थी।
हम्म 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 अच्छा, आजमगढ़ का आप बता रहे हैं, आजमगढ़ का आप बता रहे हैं।
विगत में आपने देखा वहां पोस्टर भी लगाए गए थे जी, आजमगढ़ का, जहां के वो सांसद हैं।
अच्छा। हम्म
वहीं पे मैं अपनी सरकार की बात कर लूं, अभी देखा होगा विगत आपने 3-4 माह पहले वहां पे एक राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना हुई।
हम्म हम्म हम्म
इससे पहले 5 साल में वहां अशिक्षा, बेरोजगारी और गुंडागर्दी बहुत चरम पर थी।
हम्म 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 हम्म
हमने उसको विकास से जोड़ा और विकास का सबसे बड़ा पथ होता है शिक्षा।
हम्म
यदि आदमी शिक्षित होगा तो वह विवेकशील प्राणी होगा और वो अपना निर्णय स्वयं ले सकता है।
हम्म हम्म हम्म
वो कहाँ से चुनाव लड़ेंगे ये उनका विशेषाधिकार है, उनको मेरी शुभकामना है।
हम्म हम्म
और रही बात, अब आपने बात छेड़ी थी आजाद के चंद्रशेखर जो आजाद पार्टी है, उनका अब कोई जनाधार नहीं है।
हम्म
देखिए, वो अखिलेश जी के पीछे 6 महीने तक घूमते रहे, उनकी क्या बात हुई क्या नहीं हुई इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन केवल हॉट सीट पर विपक्ष में चुनाव लड़ लेना, देखिए हमारे श्रद्धेय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में कहीं भी चुनाव लड़ सकते हैं।
हम्म हम्म
और वो वहां से विजयी होंगे।
तो कहीं भी लड़ सकते तो गोरखपुर ही क्यों गए?
लेकिन अब आपने जो बात छेड़ी नितिन जी, मुझे एक मिनट दे, मैं गोरखपुरी के हुए।
हम्म हम्म
देखिए, हर आदमी का आपको लगाव होता है नितिन जी, आप भी जानते हैं एक आदमी की कर्म भूमि होती है।
हम्म हम्म
हमारे श्रद्धेय मुख्यमंत्री जी पहली बार जब संसद के पटल पे गए थे 26 वर्ष की अवस्था में, तो गोरखपुर से ही चुनकर गए थे।
हम्म हम्म हम्म
और किसी भी आदमी का लगाव होता है और उसके बाद कहां से कोई प्रत्याशी लड़ेगा, ये हमारे पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व फैसला करता है।
हम्म हम्म हम्म
वह उत्तर प्रदेश में कहीं भी लड़ सकते हैं।
हम्म
और इनकी पार्टी की बात हुई तो आप देख लीजिए, पहले उम्मीदवार से लेकर अंतिम उम्मीदवार तक जो है सब पर आपराधिक रिकॉर्ड है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
सब कहीं न कहीं भ्रष्टाचार, गुंडागर्दी और माफियागिरी में संलिप्त है।
हम्म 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 हम्म
इनको कैंडिडेट ढूंढे नहीं मिल रहे हैं।
हम्म।
आज इनके यहाँ मारामारी देखिए, इस बात के हिसाब है।
तो अगर आपकी पार्टी इतनी अच्छी है ना, मैं ये कह रहा था, अगर आपकी पार्टी इतनी अच्छी है तो ये ओम प्रकाश राजभर आपकी पार्टी को छोड़ के अब समाजवादी पार्टी के साथ चले गए और वो कह रहे हैं कि हम तो एकदम खदेड़ देंगे बीजेपी को।
देखिए, श्री ओम प्रकाश राजभर की आप बात करें, श्री स्वामी प्रसाद मौर्य की बात करें, तो मैं एक एक करके उत्तर दूं।
हम्म हम्म
देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य क्यों गए और अवसरवादिता की इससे बड़ी पराकाष्ठा नहीं हो सकती थी।
हम्म हम्म
आप कैबिनेट मंत्री जैसे उच्च पदस्थ पर आसीन थे।
हम्म हम्म
5 वर्षों में नितिन जी, क्या आप मान सकते हैं कि मुख्यमंत्री ने अनेकों बैठक ली?
हम्म
अगर इनके समाज को या इनको किसी प्रकार की घुटन थी या इनके साथ कोई भी अत्याचार या घुटन का माहौल था, तो ये किसी भी पटल पर अपनी बात रख सकते थे।
हम्म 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 हम्म
आचार संहिता लगने के कुछ घंटों पहले, और यह सर्वविदित है, आप मीडिया बंधु जानते हैं, मैं कह नहीं सकता, ये अपने पुत्र के लिए टिकट मांग रहे थे और इस बात से नाराज होके, देखिए हमारी पार्टी पहले ही परिवारवाद के खिलाफ रही और आपने देखा है कि हाँ, कोई भी ऐसा चीज मूल सिद्धांतों से समझौता नहीं कर सकती।
हम्म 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 हम्म। तो अब तो वो अब तो नहीं, अब तो सपा चले गए हैं, अब तो कह रहे हैं कि आपके खिलाफ ही सब कुछ एकदम बेहतर कर देंगे और बिल्कुल बाहर कर देंगे, वनवास में भेज देंगे।
अब राजभर को भी क्या समस्या थी?
ओम प्रकाश राजभर भी ये बात कह रहे हैं।
नहीं, उन दोनों को मेरी शुभकामनाएं हैं। मैंने कहा ना, कोई कहीं भी आ भी सकता है, जा भी सकता है, लेकिन मैंने पूर्व में देखिए कह दिया कि 5 वर्ष तक अगर आप सरकार में कैबिनेट मंत्री जैसे पद पर रहकर अपनी समस्याओं को और अपने समाज की समस्याओं को अगर मुख्यमंत्री के सामने नहीं रख सके, कैबिनेट मंत्रिमंडल के सामने नहीं रखे, अगर आपको किसी प्रकार की समस्या थी या अवसाद था या घुटन महसूस हो रही थी, तो 5 वर्ष का कम नितिन जी कम नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म।
आप अपनी बात को रखते और फिर इस्तीफा देते।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है।
और रही ओम प्रकाश राजभर की बात है, तो वह जिस समाज के मुखिया हैं उसके उस समाज के हमारे उप मुख्यमंत्री भी हैं, उन्होंने उनको समझाने की भी बहुत कोशिश की, लेकिन फैसला उनका है।
हम्म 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 हम्म
लोकतंत्र में किसी को भी कहीं से भी चुनाव लड़ने का हक है।
ठीक है, ठीक है, मैं आता हूँ। मिसब जैदी हमारे साथ समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं। दयाराम जी आ रहा हूँ, आप ही के पास आऊंगा अभी। मिसब, अभी आपने सुना देशबंधु जी की बातों को सुना, उन्होंने ये कहा कि आजमगढ़ के सांसद हैं अखिलेश यादव, आजमगढ़ इसलिए नहीं गए क्योंकि वहां से वो लापता हैं, वहां की जो जनता है वो उन्हें ढूंढ रही है, कोई काम नहीं हुआ और इसी वजह से आजमगढ़ से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, वो मैनपुरी जा रहे हैं।
हाँ,
हाँ, धन्यवाद नितिन जी।
जी
मैं ये पूछना चाहता हूँ लोक बंधु जी से कि यही बात जो
मैं ये पूछना चाहता हूँ लोक बंधु जी से कि यही बात जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के लिए कह रहे हैं, तो इनको ये इस प्रकरण में योगी जी की ये बातें याद है कि वो भी लड़ने के लिए मथुरा जा रहे थे?
नहीं, योगी जी के लिए कह रहे हैं कि वो उनकी कर्म भूमि है, इस वजह से गए वहां पे।
नहीं, मथुरा है और काशी है, उसके बाद आखिरी में वो फिर वही उसी जगह पर पहुंच गए कि उनको मालूम था कि जो देवभूमि, जो उनकी कर्म भूमि है, जहां पर वो रहते हैं गोरखपुर से, जहां से वो आए हैं, इससे ज्यादा मुख्यमंत्री को भय क्या होगा जो 5 साल रहने के बाद भी उत्तर प्रदेश में सबसे तय होने के बाद आखिर उनको वहां पर जाना पड़ा।
हम्म हम्म आ रहा है।
और रही बात राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के बारे में जो ये कह रहे हैं, तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को तो पहले ही उन्होंने ये बात साफ कर दी थी आपके मीडिया के द्वारा कि जनता जहां से चाहेगी, जनता जहां से कहेगी, ये सब जनता पर डिसाइड करेगा।
हम्म हम्म हम्म
और लगभग अभी फिलहाल वो आजमगढ़ से सांसद हैं, तो लिहाजा उनके और दूसरी जगह के लड़ने से ये भी बात साफ हो जाती है कि विकास बढ़ेगा।
हम्म हम्म
लोगों ने चाहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उसको देखा।
नहीं तो ये बीजेपी क्यों कह रही, बीजेपी क्यों कह रही है इस बात को कि अखिलेश यादव आजमगढ़ से नहीं, वो कह रहे हैं अखिलेश इसलिए नहीं आजमगढ़ से लड़ रहे क्योंकि अखिलेश ने आजमगढ़ में कोई काम ही नहीं किया है, उनको डर है कि वहां से हार जाएंगे।
देखिए बीजेपी का मामला ये है कि देखिए खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, क्यों? इसका दूसरा रूप ये भी तो हो सकता है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने आजमगढ़ में इतना विकास कर दिया है 5 सालों में कि अब उनको जरूरत नहीं है वहां के लोगों को और विकास किया जाए, तो अब दूसरी जगह जहां पर 5 साल योगी जी विकास नहीं कर पाए हैं और जहां पर कॉन्स्टिट्यूंसी में क्या खाली पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर सिर्फ एक
तो ये सबसे सबसे सेफ सीट क्यों ढूंढी गई भाई, सबसे सेफ सीट क्यों ढूंढी गई?
देखिए सेफ सीट नहीं है। आदमी होता क्या है कि जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी या नेता होते हैं वो कभी अपनी मर्जी से चुनाव नहीं लड़ते, वो जनता उनको आमंत्रित करती है लड़ने के लिए। जहां पर जनता की समस्याएं ज्यादा होती है वहां पर बुला करके हमारे जो नेता हैं, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, उनको आकर के बुला करके वहां पर विकास की और बयार बहाई जाए, विस्तार किया जाए, इसलिए बुलाया गया है।
हम्म हम्म हम्म
वो तो योगी जी है जो अपनी जगह पर मठ पर वापस जाकर के बैठ गए, क्यों नहीं वो कहीं और चले गए लड़ने के लिए?
हम्म
अगर ऐसे ही था तो इतने साल वहां पर सांसद रहे, इतने साल 5 साल से मुख्यमंत्री रहे, तो क्या अभी भी कुछ विकास कार्य रह गया है? अब आप यही से बताइए नितिन जी, मैं कोई पार्शियलिटी की बात नहीं कर रहा हूं। जब अभी ये हाल है कि 5 साल सरकार में रहने के बाद और इतने साल सांसद रहने के बाद भी अगर गोरखपुर में विकास वो नहीं कर पाए और फिर दोबारा वहां पर वो चले गए हैं, तो इसका भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता जवाब देगा कि आखिर वही सीट उनको क्यों मिली लड़ने के लिए?
नहीं, वो कह रहे हैं वो कर्म भूमि है,
बहुत सी जगहें थी लड़ने के लिए, मथुरा जाते नहीं, अयोध्या आ जाते, मथुरा आ जाते, और भी कहीं से आ जाते।
कह रहे कर्म भूमि।
अरे बदल बदल करके सीट वो लड़ता है जिसमें दम होता है लड़ने का, जो नेता होता है प्रदेश का।
हम्म
और एक ही जगह से लड़ते रहना, कैसी बात कर रहे हैं नितिन जी?
हम्म हम्म
एक जगह से लड़ता हुआ आदमी को भय रहता है कि वहां पे जीता होता है, उसको ये एहसास होता है कि अगर हम यहाँ से नहीं लड़ेंगे तो हम हार जाएंगे, उसको भय होता है। उसके वहां पर अधिकारी है, उसके वहां पे लोग हैं, उनके रिश्तेदार, नातेदार, उनके दोस्त यार, उनके पड़ोसी, तमाम लोग हैं वहां पर जिनको वो समझा करके वहां पर चुनाव को मैनेज कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
ये तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के दम की बात है कि उत्तर प्रदेश में वो कहीं भी लड़ सकते थे। अगर मान लीजिए यही वो उठा करके इटावा से लड़ जाते, अभी यही रायबरेली से लड़ जाते, अभी यही मथुरा से लड़ जाते, काशी से लड़ जाते, तो भी आप यही कहते कि मथुरा क्यों गए, काशी क्यों गए और इटावा क्यों गए।
मैं नहीं कह रहा हूं, मैं थोड़ी कह रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं ये बात।
अरे प्रदेश में तो कहीं से भी लड़ सकते थे जी।
चलिए ठीक है,
नहीं, मैं बता रहा हूं आपको, आप बताओ ना, उत्तर प्रदेश के अंदर 403 विधानसभा सीटें हैं, वो जहां से लड़ते सवाल ये होता वहां चले गए, डर गए।
ठीक है।
अरे ये तो आप निगेटिव क्यों सोचते हो, आप पॉजिटिव सोचो कि उत्तर प्रदेश के अंदर आजमगढ़ की जनता ने ये अखिलेश यादव जी को बधाई दी कि सरकार आपने हमारे लिए जितना कर दिया अब उतना किसी और प्रदेश में और लोगों के लिए करिए।
हम्म।
वहां लोगों ने गुहार लगाई उनसे कि आकर के सरकार यहाँ भी विस्तार करिए, विकास करिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
राजा को आमंत्रित किया गया है। राजा वो कैसा राजा जो अपने ही घर का राजा हो और फिर उनको वहीं सिमट कर रह भी जाना है। उनको मालूम है कि गोरखपुर में ही बन के बने बैठे रह जाना है, इज्जत बचा लेंगे वो अपनी अपनी मठ से वहां से जहां पर वो है।
नहीं तो गोरखपुर में और भी पार्टियों का सहयोग है उनको, निषाद पार्टी का भी सहयोग वहां पे मिलेगा, क्या उसमें बुरा क्या है?
कहाँ रह गया नितिन जी, आप कैसी बात कर रहे हैं? संजय निषाद सिर्फ अपनी जो है वो क्या कहते हैं राजनीति का उल्लू सीधा करने के लिए निषाद रहे कहाँ गए? निषादों के तो जो बात हुई थी उनसे मीटिंग में, उन्होंने जो इतनी बड़ी रैली करी थी आरक्षण की, जब वो बात ही नहीं तो निषादों ने कहा कि आपको जहां जाना है जाओ, हम नहीं रहेंगे। भाई कोई किसी का ठेकेदार नहीं है निषाद, कोई निषाद पार्टी खोल के निषादों का ठेकेदार नहीं हो जाएगा।
हम्म।
और संजय निषाद जी से अब उनकी जो डील हुई है सीटों की, तो उससे पहले जब किसी से सीटों की डील होती है तब वो कहते हैं कि अंडर टेबल सौदा हो रहा है और समझौता हो रहा है। तो अब ये जवाब दे जाकर के संजय निषाद जी बड़े नेता होंगे, मगर वो निषादों के साथ धोखा करके बड़े नेता नहीं रह सकते। वो निषादों से सब निषाद पार्टी खोल पाए, अकेले दम पर कुछ नहीं कर पाएंगे। और अगर रही बात तो आप देख लीजिएगा आने वाले विधानसभा में जो गलती, जो क्या कहते हैं गलतियां 2017 में उत्तर प्रदेश की जनता से हो चुकी हैं, वो समय आ गया है। अब आप देखिएगा उसको प्रायश्चित कर देगा कि 2022 में उसका प्रायश्चित करने जा रही है जनता।
ठीक है सर, ठीक है, मैं आता हूँ। ठीक है, मैं आता हूँ आपके पास।
नितिन जी जी।
संजय सिंह हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। संजय जी, मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि सपा ने, बीजेपी ने अपने अपने सीएम फेसेस की कैंडिडेचर जो है वो लगभग डिक्लेयर कर दी है। बीजेपी की तरफ से पहले हो गई थी, समाजवादी पार्टी की तरफ से भी औपचारिक रूप से होना है।
लेकिन आप लोग का सब कुछ बिल्कुल सन्नाटे में चल रहा है, क्या कारण है इसका? क्या कुछ और आप लोगों ने तरीका ढूंढा हुआ है कि अगर आप सत्ता में आ गए तो आप एक नया कुछ सीएम का फेस ले आएंगे, किसी और तरीके से कोई बाहर से ले आएंगे, या अपने बीच में ही किसी को तैयार आप लोगों ने कर रखा है?
देखिए, देश में संविधान है और संवैधानिक व्यवस्था में चुने हुए विधायक या सांसद जो है वो अपना नेतृत्व प्रधानमंत्री के रूप में या मुख्यमंत्री के रूप में चुनते हैं और हमारा उसमें बहुत विश्वास है।
हम्म हम्म
और इसलिए आपने देखा होगा अक्सर जो है हम कांग्रेस कहीं सीएम का चेहरा या प्रधानमंत्री का चेहरा नहीं देती है। 2009 में जब प्रधानमंत्री थे माननीय मनमोहन सिंह, इस तरह का एक दबाव बना कि कौन होगा प्रधानमंत्री का चेहरा, सोनिया जी ने मैनिफेस्टो पे उंगली रखी थी, लोगों ने मान लिया कि प्रधानमंत्री का चेहरा माननीय मनमोहन सिंह है, लेकिन उन्होंने घोषणा पत्र पे उंगली रखी थी।
हम्म हम्म हम्म
कहने का मतलब ये है कि हम अपने घोषणा पत्र के आधार पर, हम अपने प्रतिज्ञाओं के आधार पर हम इस चुनाव में जा रहे हैं।
हम्म
महिलाओं की बात कर रहे हैं, किसान की बात कर रहे हैं, रोजगार पर बात कर रहे हैं। जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है, 2022 में भाजपा जो किसान की आय दोगुना करने वाली थी, कैसे करने वाली थी, उन्होंने कोई खाका नहीं रखा था।
हम्म
हम उस खाका को रख रहे हैं।
हम्म
हम बिजली का मूल्य आधा करेंगे, 20 लाख रोजगार देंगे।
हम्म। कैसे करेंगे? बीजेपी वाले कह रहे हैं कि आधा तो हमने कर ही दिया, ये लोग कह रहे हैं हम 300 फ्री दे देंगे।
देखिए, 4.5 साल 5 साल जब तक सरकार रही तब तक कुछ नहीं किया। आज वो बता रहे हैं कि हम यूनिवर्सिटी बना रहे हैं, हम कॉलेज बना रहे हैं, कुछ नहीं किया। जब चुनाव आए तो तमाम तरह के वादे और प्रथम पन्ने पे देखने को मिलता है कि अपर्णा यादव ने, आप एक तरफ परिवारवाद का विरोध करते हैं और एक सबसे बड़े राजनीतिक परिवार के 25वें सदस्य को आप लेकर इतना प्रसन्नचित्त हो जाते हैं, जिससे प्रतीत होता है कि आपने पिछले
नहीं, वो प्रियंका मौर्य को ले आए, उसमें भी आज बहुत खुश हैं सब।
मैं वही कह रहा हूं, प्रियंका मौर्य, मैं भी यहाँ पे लखनऊ की सरोजिनी नगर सीट से टिकट मांग रहा था और मैं प्रबल दावेदारों में था।
हम्म हम्म
28 वर्षों से मैं कांग्रेस में काम कर रहा हूँ, NSUI youth Congress और मेन कांग्रेस में विभिन्न पदों पे रहा हूँ और आज मैं प्रवक्ता हूँ पार्टी का।
हम्म
लेकिन 3 महीने पहले प्रियंका मौर्य हमारी पार्टी में आई, उनको पार्टी ने बहुत सम्मान दिया।
हम्म हम्म
टिकट मिलने की कोई गारंटी उन्हें नहीं दी गई थी, काम के आधार पर उन्हें भविष्य में टिकट भी मिलता, लेकिन वो यहां से तुरंत गई और बीजेपी ने उसे हाथों हाथ इस तरह से लिया जैसे किसी अंतर्राष्ट्रीय नेतृत्व प्राप्त किया है।
हम्म हम्म। हाँ, देशबंधु जी आज बहुत खुश हैं, प्रियंका मौर्य को ले आए अपने साथ।
हाँ, बहुत खुश है। तो मैं वही कह रहा था कि आज जब चुनाव आ गया है, आचार संहिता लग चुकी है, जनता के हितों की बात होनी चाहिए। पिछले 5 सालों में भारतीय जनता पार्टी ने कौन से काम किए वो जनता के सामने प्रस्तुत करने चाहिए थे।
हम्म
मैं अभी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर को सुन रहा था, केशव मौर्य जी को, मैंने उन्हें 5 सालों में केवल राजनीतिक बात, दूसरों पे आरोप प्रत्यारोप लगाने के अलावा मैंने कभी उनको पीडब्ल्यूडी का जो उन्होंने काम किया है उसे रखते हुए कभी उनकी मैंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं देखी।
हम्म हम्म
और रही माननीय योगी जी की बात, वो गोरखपुर चले गए, अयोध्या लोग चाह रहे थे अयोध्या लड़े, कोई चाह रहा था काशी, कोई मथुरा।
हम्म
मैं तो कहता हूं कि वो यहाँ लखनऊ में बैठते थे हफ्ते के 5 दिन, और लखनऊ में आप बता दीजिए राजधानी मेट्रो सिटी भी है, 100 स्मार्ट सिटी बनाने की बात हुई थी, राजधानी में एक सिंगल काम बता दीजिए, एक सिंगल काम जो पिछले 4 साल, 4.5 साल, 5 साल में हुआ हो।
हम्म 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 हम्म
गोमती साफ नहीं हुई, मेट्रो का दूसरा फेज चालू नहीं हुआ, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था बुरी तरह से चौपट हो चुकी है, लोडिंग अनलोडिंग जो है वो ओवरलोडिंग की बात शुरू में लगा कि नहीं ओवरलोडिंग थम जाएगी, आज ओवरलोडिंग की वजह से शहीद पथ पे आप निकल जाइए लखनऊ के तो निश्चित रूप से कोई एक्सीडेंट हुआ तो शहीद ही हो जाना है, बचेगा नहीं आदमी, इतना बुरा हाल है।
हम्म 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 हम्म
गोमती को कहा था कि अचमन तक साफ कर देंगे, आज गोमती का क्या हाल है?
हम्म
आप कोई नई इमारत, कोई नई पुलिस की व्यवस्था, केवल नंबर बदला, केवल अस्पतालों के नाम बदले।
हम्म।
आज अस्पतालों की इतनी दुर्व्यवस्था है, ऑक्सीजन जब पिछले कोरोना में खोजा जा रहा था नहीं मिला।
अच्छा, आप गोमती की बात कर रहे थे।
आज मैं आपको बता दूं, आज जो एक सबसे बड़ी समस्या है, ओमिक्रॉन इतना तगड़ा नहीं है जैसे डेल्टा का हमला था इंसानों पर। ओमिक्रॉन अगर तगड़ा होता तो आज समाज में ओमिक्रॉन लिए हुए लोग घूम रहे हैं, टेस्टिंग एकदम रोकी गई है, लिमिटेड टेस्टिंग हो रही है।
हम्म हम्म
साल भर में, 2 साल में क्या तैयारी हुई? जब राहुल गांधी जी ने कहा था कि एक ऐसी बीमारी आ रही है देश में जो कि देश की अर्थव्यवस्था भी चौपट करेगी और मानव पे बहुत अधिक प्रहार करेगी, ये बीमारी प्रहार करेगी और मानव हानि होगी, वो हुआ कि नहीं डेल्टा 2 में?
हम्म।
तब राहुल गांधी का मजाक उड़ाया गया। आज अगर इन्होंने काम किया होता तो दल बदल जातिगत नेताओं को खोज नहीं रहे होते। और मैं तो जनता से गुजारिश करूंगा, इन दल बदलुओं को जनता हराए।
सीएम वाला कुछ हुआ क्या आप लोगों का? सीएम फेस के लिए संजय भाई, सीएम फेस के लिए कोई बात आप लोग की अभी तक चली, किसी को बनाएंगे कुछ?
देखिए, हमने बहुत ये कई बार ये प्रश्न आया हमारी पार्टी के सामने।
हम्म हम्म
हमने उत्तर प्रदेश के चुनाव में शुरू में ही माननीय सलमान खुर्शीद जी ने भी कहा था, हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने कहा और प्रियंका गांधी जी ने भी इशारा किया, सीएम का चेहरा हम नहीं दे रहे हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप सीएम का चेहरा मानते हैं तो हम उनके चेहरे पे लड़ रहे हैं और वो चुनाव भी लड़ रहे हैं, तीसरा चुनाव लड़ने जा रहे हैं अपने काम के बल पे।
अच्छा, ठीक
उन्होंने विपक्ष में रह के कम से कम 18,000 कार्यकर्ता जेल गए और हमारे कांग्रेस अध्यक्ष 40 बार जेल गए।
ठीक है सर, ठीक।
ठीक है, हमारी प्रियंका गांधी जी हमारी जो राष्ट्रीय महासचिव है, उत्तर प्रदेश की प्रभारी हैं, पिछले 2 सालों में उन्होंने सड़क से लेकर जेल तक का संघर्ष किया।
हम्म।
आपने देखा लखीमपुर की घटना में सीतापुर में बंद भी रहना पड़ा।
ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है।
हमारा चेहरा प्रियंका गांधी जी हैं, हमारा चेहरा हमारे प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू जी हैं। हम उनके काम पर, अपनी प्रतिज्ञाओं के आधार पर हम हम हमारे जो नेता हमारे चुन के आएंगे, वो अपना सीएम चुनेंगे।
मतलब अभी कोई नहीं है। ठीक है, ठीक है ठीक है, मैं आता हूँ आपके पास। हमारे साथ दयाराम भार्गव जुड़े हैं सुभाषपा से। भार्गव साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि अभी 2-3 दिन पहले संजय निषाद, अनुप्रिया पटेल, इन लोग ने दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी और उसमें ये कहा था कि हम पहले की तरह इस बार भी बीजेपी के साथ हैं और इस बार उत्तर प्रदेश में प्रचंड जीत बीजेपी की होगी, बीजेपी गठबंधन की होगी, जिसमें संजय निषाद, अनुप्रिया पटेल अहम भूमिका में रहेंगे। आप इस बात को कितना सही मानते हैं? दूसरी चीज, बीजेपी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आप लोग की कुछ अपनी महत्वाकांक्षाएं थी, इसीलिए आप लोग अलग हो गए और अब आप समाजवादी पार्टी के साथ हैं, तो इस बात में कितनी सच्चाई है? और संजय निषाद गोरखपुर में सीएम YogiAdityanath को कितना सपोर्ट करने वाले हैं, जिस सीट से सीएम कैंडिडेट हैं?
जी नितिन अग्रवाल भाई, मैंने सबको सुना, सब ध्यान से सुने और हमारे बीजेपी के हमारे भाई देशबंधु जी ने बड़ी अच्छी बात कही, उसको भी सुनिए। इन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जितने अपराधी हैं, जितने गुंडे माफिया हैं, सबको जो है समाजवादी पार्टी और स्वतंत्र भारतीय समाज पार्टी के दोनों नेता मिलकर के चुनाव लड़वा रहे हैं। हमारे प्रदेश में ये व्याप्त है। पूर्व की मुख्यमंत्री मायावती जीरो अपराध है, पूर्व के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जीरो अपराध है, YogiAdityanath पे आपराधिक मामले 19 थे, उन्होंने अपना खत्म कर लिया। केशव प्रसाद मौर्य जो डिप्टी सीएम है, 52 उनके पास मुकदमे दर्ज है। तो हमको ये बताइए, ना गुंडा राज ना भ्रष्टाचार, ये शुद्ध देसी घी वाली सरकार है क्या? हमको ये जवाब चाहिए। अब दूसरी बात, अब यहाँ बात आती है कि इन्होंने कहा अखिलेश यादव जी मैनपुरी के कलहर से लगेंगे और YogiAdityanath जी जो है गोरखपुर से लगेंगे। नितिन भाई, हम आपके माध्यम से जानना चाहते हैं, गोरखपुर में जो गुप्ता को पुलिस की बाबा ने जाकर के होटल में मार दिया, तो आप बताइए वो पुलिस वाला गुंडा नहीं हुआ? क्या उत्तर प्रदेश में पुलिस का गुंडा राज नहीं चल रहा है? आए दिन लूट, हत्या, अपहरण, बलात्कार की जघन्य अपराध उत्तर प्रदेश के 75 जिलों में व्याप्त है। बाबा और बाबा की पुलिस क्या करती है? हर चीज को दबाने का काम करती है। आप देखिए, हाथरस की बिटिया को न्याय तो मिला नहीं, लेकिन रात के 2:30 बजे बगैर उसके परिवार के परमिशन को रात को जला दिया जाता है। ये योगी बाबा की सरकार है। उसके बाद ये कहते हैं कि अखिलेश यादव जी जो है आजमगढ़ नहीं जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने कुछ काम नहीं किया। हमको बताइए, अगर आजमगढ़ की इतनी इनकी बहुत जबरदस्त मामला है, तो आजमगढ़ से मुकेश राजभर एनकाउंटर, कानपुर से बाबा की पुलिस पकड़ती है, जो एक साइकिल चोर था, एक साइकिल चोर था, साइकिल की चोरी पता नहीं वो सही था या गलत था, लेकिन एफआईआर में मुकेश राजभर पे जो है साइकिल चोरी का मुकदमा दर्ज था, उसको बाबा की पुलिस कानपुर से उठाती है और क्या नाम है एनकाउंटर करती है आजमगढ़ में। आज तक मुकेश राजभर के परिवार को न्याय नहीं मिला। सीबीआई जांच की मांग आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर जी करते रहे सरकार में रहते हुए, भारतीय जनता पार्टी के सरकार में रहते हुए आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर जी करते रहे, लेकिन आज तक सीबीआई जांच नहीं हुआ।
हम्म हम्म
वहीं पर आप देखिए गाजीपुर में मऊ में चले जाइए, एक ही परिवार के 3 माँ बाप को जो है 3 लोगों की जो हत्या राजभर की हो जाती है, उसमें जो है अनिल राजभर जो भारतीय जनता पार्टी के कैबिनेट मिनिस्टर है, एक बार भी उस बिटिया के उसके परिवार का सुध लेने का काम नहीं किया, आज तक उसको न्याय नहीं मिला।
हम्म हम्म हम्म
इसी के साथ में मैं बताना चाहूंगा, इन्होंने कहा स्मार्ट सिटी की बात, गोरखपुर को हमने बहुत अच्छा दुरुस्त किया।
हम्म
आपको जानकारी होना चाहिए, इसी गोरखपुर में 2018 में 70,000 बच्चों की मौत होती है, 70,000 बच्चों की मौत होती है ऑक्सीजन की कमी को।
हम्म
2018 की बात थी, तब आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर जी भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में कैबिनेट में सरकार थे, तब सदन में इस बात की चर्चा आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर ने किया था, लेकिन यही भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं राजभर की बातों को नकारने का काम करते थे।
हम्म।
ये लोग कह रहे राजभर जी अपनी महत्वाकांक्षा के लिए गए।
अच्छा, ये निषाद पार्टी वाला मैंने सवाल एक आपसे पूछा था, मैंने निषाद पार्टी वाला
नितिन अग्रवाल जी, मुझे कहने दीजिए, सबको आपने 10-10 मिनट टाइम दिया, मैं घड़ी देख रहा हूँ, मुझे बोलने दिया जाए।
जी।
मैं आपको बता रहा हूँ, उसी सदन में जब ओम प्रकाश राजभर जी जब भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में थे, यही भारतीय जनता पार्टी के लोग थे, कहते राजभर जी हमारी सरकार बनवा दीजिए, हम आप जो सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट है वो हम लागू कर देंगे।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री जो उत्तर प्रदेश के हैं, उन्होंने सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने से मना कर दिया।
हम्म
देश के गृह मंत्री उन्होंने मना कर दिया, देश के प्रधानमंत्री उन्होंने मना कर दिया। आप बताइए, जिस मुद्दे को लेकर आदरणीय नेताजी ओम प्रकाश राजभर भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में सरकार में गए थे, जब वो मुद्दा ही नहीं हुआ तो आप बताइए नेताजी वहां कह रहे थे।
हम्म।
उसके बाद सुनिए, वहां पे जो है विद्यार्थियों के लिए जब चर्चा होती थी, जब 69,000 शिक्षक भर्ती घोटाला हुआ था, तब भी आदरणीय नेताजी ने कहा था पिछड़ों का हक अधिकार लूटा जा रहा, सदन में बोला गया था। लेकिन तब भारतीय जनता पार्टी की सरकार के 47 कैबिनेट मिनिस्टर है, अकेले नेता आदरणीय ओम प्रकाश राजभर जी, 46 कैबिनेट मिनिस्टर उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के एक तरफ, आदरणीय नेताजी अकेला जो है ये सब मना करते थे कि नहीं पिछड़ों का और दलितों का अधिकार जो है योगी सरकार लूट रही है।
अच्छा, आप सवाल ले लीजिए, आप सवाल तो ले लीजिए मेरा। ये निषाद समाज की पार्टी जो है, इन्होंने परसों ऐलान किया है कि वो पहले की तरह इस बार भी बीजेपी के साथ है और फिर प्रचंड तरीके से जीत करके आएंगे। आपको क्या लगता है कि निषाद समाज इस बार बीजेपी के साथ जाएगा संजय निषाद के कहने पर?
देखिए नितिन भाई, निषाद समाज पार्टी के जो है अध्यक्ष जी हैं डॉक्टर संजय साहब है, बहुत बहुत धन्यवाद आपने नाम लिया।
हाँ हाँ जी।
निषाद पार्टी के लोग कहते हैं आरक्षण नहीं तो वोट नहीं।
हम्म
17 दिसंबर को आदरणीय क्या नाम है डॉक्टर संजय निषाद जी जो है लखनऊ में आह्वान करते हैं अपने समाज को कि सभी लोग आइए और 17 दिसंबर को जो है आरक्षण का जो है उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री आ रहे हैं, देश के गृह मंत्री आ रहे हैं, आरक्षण लागू करने के लिए वहां से घोषणा होगा।
हम्म हम्म
उस समाज को देखिए कितना ठगने का काम किया।
हम्म हम्म
उसी समाज में एक तरफ क्या नाम है देश के गृह मंत्री भाषण दे रहे थे, निषाद समाज के लोगों ने कहा कि हमारे साथ छल और धोखा हुआ है, अगर हमें आरक्षण का यहाँ पे इन्होंने ऐलान नहीं किया हम वोट नहीं करेंगे। तो आप हम नितिन भाई आपसे जानना चाहते हैं, जब निषादों को आरक्षण दिलाने के लिए बोरा भर करके निषाद जी 17 दिसंबर को लोग गए थे तो उनको आरक्षण क्यों नहीं मिला?
हम्म
आज डॉक्टर संजय निषाद जी आरक्षण की बात क्यों नहीं कर रहे हैं?
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है,
देखिए दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा इसी जी नितिन भाई मुझे कहने दीजिए।
जल्दी पूरी कीजिए, समय थोड़ा कम है जी
नितिन भाई
सर, समय कम है ना, इसलिए मैं कह रहा हूं थोड़ा जल्दी बोल लीजिए।
देखिए, दूसरी बात जो आती है इसमें आप देखिए, उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती घोटाला से लेकर के जितने भी इन्होंने घोटाले किए उसकी चर्चा उत्तर प्रदेश की जनता को जो है भारतीय जनता पार्टी बताने का काम नहीं करती। अगर इन्होंने विकास किया होता तो आज परिवारवाद की बात नहीं करते।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, बात आ गई आपकी, मैं आता हूं, मैं आता हूं, वापस आता हूं आपके पास।
अगर उन्होंने विकास किया होता तो हिंदू मुस्लिम की बात नहीं करते। अगर इन्होंने विकास किया होता तो गाय गोबर की बात नहीं करते।
ठीक है दयाराम भाई, मैं आता हूं, भार्गव जी मैं आता हूं।
अगर इन्होंने विकास किया होता तो लूट हत्या अपहरण की बात जरूर करते कि हमारे शासनकाल में किस तरह लोग सताए गए और दबाए गए।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, आ गई बात, आ गई आपकी, आ गई। शिखर अग्रवाल हमारे साथ निषाद पार्टी से जुड़े हुए हैं। शिखर, आपने सबकी बात सुनी, दयाराम भार्गव की बात भी सुनी। मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि अभी एक रैली आप लोगों ने बीते दिन करी थी और वहां पर जो जनता आई थी उस जनता ने साफ तौर पर कह दिया था कि हमारे आरक्षण की बात नहीं हुई, हम इस बार संजय जी के साथ नहीं जाने वाले। तो क्या वो जनता मानी या नहीं मानी? दूसरी चीज, अखिलेश यादव ने लगभग ये बता दिया है कि वो मैनपुरी की जो करहल विधानसभा सीट है वहां से चुनाव लड़ने वाले हैं। आप उनके इस कैंडिडेचर को किस नजरिए से देखते हैं, आपकी पार्टी किस नजरिए से देखती है? और जिस तरह से उत्तर प्रदेश में कई सारे जो क्षेत्रीय दल हैं वो समाजवादी पार्टी के साथ आए हैं, ओम प्रकाश राजभर की भी एक पार्टी उनके साथ आई है, क्योंकि ओम प्रकाश राजभर ने इस बात को कहा था कि राजभर समाज के लिए, ओबीसी समाज के लिए बीजेपी कुछ नहीं करना चाहती और इसी वजह से वो बीजेपी से अलग हो गए थे। तो क्या इस मुद्दे का कोई बढ़िया तोड़ आप लोगों ने निकाला?
सबसे पहले तो मैं बधाई और धन्यवाद देना चाहूंगा आपके चैनल को। निर्बलों की आवाज, शोषितों की आवाज आप अपने चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं।
जी
आपके स्थानीय रिपोर्टर शुभम जी को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा।
नितिन भाई की आवाज पूरी नहीं आ रही, थोड़ा ऑडियो उनका बढ़ाया जाए।
जी।
और जहां तक बात है निषाद समुदाय, कश्यप, केवट, मल्ला, कहार, गायकवाड़, तुरिहा, बासन, तेली, तमोली, लोहार, प्रजापति, झालो, पालो, मालबिंद, गडरिया, राजभर, हस्तकार, दस्तकार और शिल्पकार।
नितिन भाई की आवाज बढ़ाई जाए थोड़ा अग्रवाल जी का।
हम्म
उत्तर प्रदेश के निषाद के बच्चे पे अब कोई हाथ नहीं डाल सकता, जो हाथ डालेगा उसका हाथ काट दिया जाएगा।
हम्म
अब उत्तर प्रदेश के निषादों का बेटा डॉक्टर संजय कुमार निषाद विधान परिषद सदस्य बन गया है। उस विधानसभा से कानून बना बना के जिन लोगों ने अत्याचार किए हैं उन सभी लोगों को सबक सिखाया जाएगा। उत्तर प्रदेश की विधानसभा भवन से कानून बना बना के निषादों को,
नहीं तो दयाराम भार्गव कह रहे हैं कि इस बार निषाद समाज आपके साथ ही नहीं आ रहा है।
किसी के कहने या ना कहने से वोट जो होता है वो नेता की पॉकेट में नहीं होता, वोट जो होता है पार्टी के पास होता है।
हाँ।
जिसके पास दल होता है उसके पास बल होता है, उसकी समस्याओं का हल होता है।
हम्म
आज निषाद समाज की समस्याओं का हल करने के लिए निर्बल इंडियन शोषित हमारा आमदल, जिसका शॉर्ट नेम निषाद पार्टी है, मैदान में है।
हम्म
हमारे पास हमारा टोपी है, झंडा है, कैलेंडर है, हमारे कैडराइज लीडर है जिन्होंने गांव गांव जा जाके निषादों के गांव में और अन्य जातियों के गांवों में भी जो निर्बल है उन्हें समझाया है जाके कि निषाद पार्टी आपके लिए 24 घंटे काम कर रही है।
हम्म
सबसे पहली बात तो 17 दिसंबर की हुई रैली में निषाद समुदाय ने पूरा समर्थन माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद जी को दिया है।
आ रहा हूँ भार्गव साहब, आ रहा हूँ। हम्म
निषाद आरक्षण के ऊपर दिल्ली में बात चल रही है।
हम्म
भारत के राष्ट्रीय जनगणना आयुक्त जो होते हैं, जिन्हें RBI registrar general of India census कहते हैं, माननीय जोशी जी से हमारे लगातार संपर्क चल रहा है।
हम्म
बहुत जल्द हमें टिकाऊ आरक्षण चाहिए, बिकाऊ आरक्षण ना चाहिए। समाजवादी पार्टी ने हमारे आरक्षण को एक से लगाया था, मायावती ने प्रभावी पैरवी ना करके हमारी जातियों को भिन्न भिन्न कर दिया था।
हम्म
72 वर्षों से जिन पर डाका डाला गया है उन्हें बसाने का काम टिकाऊ तरीके से करना है। टिकाऊ तरीके से करने के लिए संवैधानिक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को निषाद पार्टी पूरा कर रही है।
हम्म हम्म
और जहां तक आपने सवाल कहा मुझसे अखिलेश यादव जी के करहल से चुनाव लड़ने का, तो पीछे जनता की लहर चली, आगे जनता का लाल चला, वो संजय निषाद जिधर चला, काले शासन का काल चला।
हम्म जी
उत्तर प्रदेश की 25 करोड़ की जनता आज आशाओं की निगाहों से माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद की ओर देख रही है कि हमारे भविष्य का, निर्बलों के भविष्य का, शोषितों के भविष्य का, वंचितों के भविष्य का, दलितों के भविष्य का नीति निर्धारण माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन से बेहतर करेंगे।
हाँ।
हम 350 से ज्यादा सीटें जीतकर उत्तर प्रदेश में पुनः सरकार बना रहे हैं। विपक्षी दलों की ये बौखलाहट है जो अपनी बात को धैर्यपूर्वक नहीं रख पा रहे।
तो ये सपा वाले 400 बता रहे हैं, सपा वाले 400 बता रहे हैं।
तो 403 ही बता दें सपा वाले, तो इससे तो बेहतर ये है।
नहीं, वो कह रहे तीन आप लोग को दे दी जाएगी भाई, कह रहे 3 आप लोग को दे दी जाएगी।
इन्होंने बताया तो 2014 में भी था, इन्होंने 2014 में बताया था कि हम सरकार बनाएंगे, लोकसभा के चुनावों में हम ज्यादा सीटें जीतेंगे।
हम्म
इन्होंने 2017 में भी बताया था कि हम ज्यादा जीतेंगे। फिर 2019 में भी समाजवादी वालों ने बताया था कि हम ज्यादा जीतेंगे। जनता के सामने रिजल्ट है, आपके सामने रिजल्ट है, ये कहीं कुछ जीत पाए? जनता इन्हें सिरे से नकार चुकी है। क्योंकि ओम प्रकाश राजभर जी हमारे ही व्यक्ति हैं, बड़का भैया है, हमारे अति पिछड़ी जाति से आते हैं, संघर्ष कर रहे हैं, तो मैं तो उन्हें भी ये सलाह देना चाहूंगा ओम प्रकाश राजभर जी को भी, वो भी इस गठबंधन से मुक्त होकर एक राष्ट्रवादी गठबंधन के साथ हमारे साथ आ सकते हैं।
हम्म
हमारा उनके लिए न्योता बड़का भैया के लिए पूर्ण रूप से खुला हुआ।
ठीक है, मैं आपकी बात वहां तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। हाँ देशबंधु जी, अपनी बात अब पूरी कीजिए, क्या कहना चाह रहे थे आप?
देखिए, जैसे नितिन जी हमारे समाजवादी मित्र ने कहा, पहले मैं अपनी बात कर लूं कि अपना दल एस और निषाद पार्टी के हमारे जो सहयोगी दल हैं वो हम लोग मिल के हमारा एनडीए जो है एक संगठित गठन है।
सर जल्दी जल्दी कीजिए क्योंकि समय कम है। हम्म हम्म
और अभी हमारे मित्र ने सुभाषपा ने पूछा तो मैं बता दूं, आजमगढ़ घूम के आइए, वहाँ राज्य विश्वविद्यालय का स्थापना हो गया है।
हम्म
कप्तानगंज रोड पे मनुरी पे एयरपोर्ट बन रहा है।
हम्म
पूर्वांचल एक्सप्रेस का काम पूरा हो चुका है।
हम्म
विद्यालय, 4 राजकीय विद्यालय महाविद्यालय वहाँ खोले जा चुके हैं। 7 जो अस्पताल हैं उनका उद्घाटन हो चुका है।
हम्म
और रही बात मान्यवर राजा की बात कर रहे हैं, आप यह बताइए जो आदमी अपना परिवार नहीं संभाल सका वह प्रदेश क्या संभालेगा?
हम्म
वो अपने लिए सुरक्षित सीट ढूंढे, चाहे वो करहल से लड़े, चाहे आजमगढ़ की गोपालगंज सीट से लड़े।
हम्म। नहीं, परिवार नहीं संभाल पाए, मैं नहीं समझ आया क्यों।
पहले आजमगढ़ एक बार घूम से। और
अब तो परिवार साथ है भाई।
नितिन
दूसरी बात रही, क्या वो
नहीं नहीं, अब तो
भाई, देशबंधु
मुस्लिम को चेहरा बना सकते
परिवार साथ है ना।
के जवाब में देना चाहूंगा।
हैं? क्या यहाँ अध्यक्ष
नितिन भाई,
दयाराम जी आ रहा हूं मैं अपना
उनके अलावा कोई
देशबंधु का मैं जवाब देना
सवाल।
बन सकता है?
चाहूंगा।
देशबंधु
हमने 7 वर्ष तक
इन्होंने
जी, मैं ये कह रहा था,
अपने विकास के
परिवारवाद की बात करी, मैं
अरे
कार्यों पर काम
देशबंधु
सुनिए तो, सवाल
किया।
का जवाब देना चाहूंगा।
तो लीजिए।
हम जाति धर्म की बात नहीं करते हैं नितिन जी।
अरे सुनिए तो, परिवार की बात आप कर रहे हैं, परिवार तो साथ है अखिलेश यादव के।
ऐसा परिवार आप देख ही रहे हैं। पिताजी को इन्होंने बंधक बना लिया है, किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा है।
हम्म
चचा का राग आप देखें, अलग ही राग अलाप रहे हैं।
हम्म
बहू देखिए, कल हमारी पार्टी में स्वागत किया, भाजपा में आ गई। अब बताइए परिवार रहा कहाँ?
हम्म हम्म
जो परिवार अपना नहीं संभाल सका एक मुखिया, वो प्रदेश का क्या मुख्यमंत्रित्व काल होगा?
हम्म।
आप बता दीजिए, आपने 15 साल में जो उत्तर प्रदेश की जर्जर व्यवस्थाएं की, रिवर फ्रंट घोटाला कोई भूला नहीं, अभी गायत्री प्रजापति के घोटाले को अभी मानस घूमा नहीं।
ठीक है,
उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन देखिए बेवकूफ नहीं है, 10 मार्च को जवाब
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं आता हूँ,
देखिए
दे देगी। और पिछले 7 सालों में
ठीक है, मैं आता हूँ आपके पास,
नितिन भाई,
विभिन्न चुनाव में आपको जवाब दे चुका है, चाहे बुआ बबुआ का साथ हो, चाहे दो राजकुमारों की जोड़ी हो।
मैं आता हूँ, प्लीज प्लीज प्लीज। ठीक है देशबंधु जी, ठीक ठीक है देशबंधु जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं आ रहा हूं।
देखिए अब यह ठगबंधन गठबंधन चलेगा नहीं।
मिसम जैदी अपनी बात पूरी कर लीजिए, फिर हम भार्गव साहब के पास चल रहे हैं।
अरे नितिन जी, लोकबंधु जी और इनके भाजपा के नेताओं को ये शर्म आनी चाहिए कि प्रदेश की इतनी बड़ी सरकार, देश की डबल इंजन की सरकार, देश की और प्रदेश की चिंता करने के बजाय ये हमारे परिवारों के और दूसरों के घरों के मामले में पड़े रहते हैं।
आपको चिंता देश की नहीं करनी चाहिए।
इनकी छोटी कितनी संकीर्ण सोच है नितिन जी कि इनसे विकास, इनसे भ्रष्टाचार, अब इस पर तो ये बात कर नहीं पाते।
मेरे समाजवादी मित्र, उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन बहुत समझदार है।
देखिए मेरी बात सुनिए लोकबंधु जी, मैं आपकी बात गौर से सुन रहा था, मैं आपकी बात बहुत गौर
2014 में भी इसने आशीर्वाद दिया। उत्तर प्रदेश की जनता बेवकूफ नहीं है।
Please one by one, one by one.
से सुन रहा था।
2017 में भी दिया,
अब आप पेशेंस रख के
Deshbandhu ji पहले बोल लेने दीजिए उन्हें।
2019 में भी दिया,
मेरी बात को सुनिए।
ना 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 ना, ऐसे
2022 में भी दिया।
राष्ट्रीय
नहीं, प्लीज
उत्तर
अध्यक्ष जी की जो
देशबंधु जी,
प्रदेश की जनता विवेकशील है और वो
आप घर की बात करते हैं,
ठीक है,
विकास के मार्ग पर अब चल पड़ चुकी है
परिवार की बात करते हैं, ये जो देखिए हम भी अगर
ठीक ठीक,
और ये रथ
चाहें तो आपके
देशबंधु जी, देशबंधु
अनवरत चलता रहेगा।
यहाँ तो किसी का
जी, प्लीज प्लीज
और 10 मार्च को आखिरी ठप्पा लग जाएगा जब
कोई परिवार ही नहीं है। आपके यहाँ तो ना आपके
हाँ ठीक है, पहले
आपकी
किसी बड़े नेता का
सुन लीजिए वो क्या क्या कह
जमानतें भी जब्त हो जाएंगी।
परिवार ही नहीं है, आपका
रहे हैं, जवाब तो ले लीजिए।
और 400 नहीं,
अरे देशबंधु भाई सुन
मुखिया तो जो है वो
मुंगेरी लाल के
लीजिए भाई,
लावारिस है, उनका तो कोई
हसीन सपने देखना आपको स्वीकार।
ठीक है ठीक है ठीक है, दीक्षित जी सुन लीजिए वो क्या कह रहे हैं।
परिवार ही नहीं है, तो वो परिवार की कदर क्या जाने। अरे मान्यवर, जिस घर में 4 बर्तन होते हो 4 बर्तन खटकाते हैं। और रही बात परिवार की, तो हमारा परिवार साथ है, उसकी बौखलाहट नजर आ रही है, समझे।
अरे तो कह तो दिया, आप 403 सीटें ले लीजिए। स्वप्न देखने, मुंगेरी लाल के स्वप्न देखने के लिए मनाही नहीं है।
घर की किसी
आपने जो 3 सीटें दूसरे को दी वो अभी आप ले ले। देखिए, मन में खुश होकर व्यर्थ में एक आडंबर मना लेना सही है।
गृहिणी को शामिल करके आप इतना उच्चक रहे हैं। 5 साल आपने क्या किया उसका जवाब दे पाएंगे?
आपको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
5 साल आपने क्या किया?
400 नहीं, आप 403 सीट भी कह सकते हैं।
देश की जनता को, प्रदेश की जनता को गुमराह करने का काम किया है।
प्रदेश की जनता बेवकूफ नहीं है।
आपसे प्रदेश संभल नहीं रहा है, आप घर की बातें कर, आपको शर्म आना चाहिए।
पिछले 8 साल में डबल इंजन की सरकार ने जो उन्नति का पथ पकड़ा है वो सबसे आगे है और इसका जवाब 10 मार्च को मिल जाएगा।
आप महिलाओं की बातें करते हैं, आप महिला के लिए, आप एक महिला के दम पर उत्तर प्रदेश की राजनीति करना चाह रहे हैं।
उत्तर प्रदेश की जनता बेवकूफ नहीं है समाजवादी मित्र कि आपके 400 की संख्या को कह के मुंगेरी लाल के सपने को परिलक्षित कर देगी।
आप एक महिला के दम पर राजनीति करना चाह रहे हैं। हम नहीं बात करते हैं किसी ने अपनी बीवी को छोड़ दिया, हम नहीं बात करते हैं कि किसी की बीवी कहाँ है, किसी के बच्चे कहाँ हैं।
श्रीमान जी, आपके यहाँ
देशबंधु जी सुन लीजिए भाई क्या कह
हम नहीं
अध्यक्ष पहले से पैदा होता है,
रहे हैं वो, प्लीज
हम किसी की प्राइवेट
जन्म से। हमारे यहाँ अध्यक्ष
प्लीज प्लीज।
बातों पर सवाल नहीं करते नितिन जी।
कर्मों के आधार पर
ठीक है ठीक है ठीक है
उनसे कहिए कि ये जो है, ये उत्तर प्रदेश की जनता को
पैदा होता है। आपके यहाँ अध्यक्ष पहले से ही होता है। आप कह दीजिए ना मुस्लिम समाज से हमारा
ठीक है, आप
बेवकूफ
नितिन
मुख्यमंत्री का चेहरा
दोनों लोग
भाई, ये
होगा,
ना बनाए।
डिबेट नहीं होगा,
शांत हो जाइए,
अरे
आप कह
अब
इनकी
दीजिए
आप दोनों लोग
फिर मैं बीच में आ
बात करिए ना
ना राजभर समाज से हमारा
शांत हो जाइए,
देशबंधु जी,
चेहरा होगा।
अब आप दोनों लोग शांत हो जाइए।
नहीं देशबंधु जी,
हो गया हो गया आप लोग का। दयाराम भार्गव जल्दी से अपनी बात पूरी कीजिए, फिर मैं संजय जी के पास आ रहा हूं।
नहीं नहीं नहीं, इनसे कहिए ये इस पर बात करें। उत्तर प्रदेश की जनता पर बस लेकर के आ गए कि परिवार और वो समझ नहीं रहा, तो
देखिए नितिन भाई, इस आवाज में क्या फायदा इस डिबेट का, इस शोर में क्या फायदा?
मिसम भाई प्लीज,
फिर मैं
प्रदेश आपसे संभल नहीं
मिसम
किसी के बीच में नहीं बोल रहा
रहा, अपनी
जी प्लीज
हूँ।
बात को कर नहीं पाते।
प्लीज। हाँ दयाराम जी
देखिए मैं देखो बताना चाहूंगा, हमारे देखिए निषाद पार्टी के हमारे भाई ने कहा कि आरक्षण जो है डबल इंजन की सरकार है, वो केंद्र से पास होगी।
जल्दी से जल्दी से जल्दी से, समय बहुत कम है।
हमको हमारे ये क्या नाम है शेखर अग्रवाल भाई बता दे कि जब यही भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार है, सवर्णों के गरीबों के लिए 10% का आरक्षण जो है 24-72 घंटे में आ जाता है, तो क्या निषाद पार्टी के लिए वो आरक्षण नहीं आ सकता था? वहां से गृह मंत्री घोषणा नहीं कर सकते थे? मैं आरक्षण के खिलाफ नहीं हूँ, ना 10% आरक्षण जो सवर्णों के लिए मिला है उसके खिलाफ हूँ, लेकिन अगर 72 घंटे में सवर्ण गरीब भाइयों के लिए अगर 10% आरक्षण आ सकता है, तो क्या निषाद पार्टी को 17 दिसंबर को आरक्षण की घोषणा नहीं हो सकती थी? इसलिए भारतीय जनता पार्टी पिछड़ों की हितैषी नहीं है, बर्बाद करने वाली है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, प्लीज प्लीज
दूसरी बात मैं बताता हूँ, दूसरी बात देशबंधु का, दूसरी बात सुने नितिन भाई देखे गए, दूसरी बात परिवार की बात करते हैं।
जल्दी से पूरी कीजिए।
अरे जो देश का मुखिया है अपनी पत्नी का नहीं हुआ, जो देश का मुखिया अपने परिवार का नहीं हुआ, जो देश का मुखिया अपने भाई बंधु को नहीं हुआ, वो देश की परिवार की बात करता है।
वो एक संत है, वो एक महात्मा है, उसने विश्व में आज जो कर दिया वो कोई कर नहीं सकता।
उत्तर प्रदेश के मुखिया जो अपने परिवार का नहीं हुआ, वो उत्तर प्रदेश के जनता
ठीक है
विश्व के परचम पे
की बात करता है।
ठीक
मान
और दूसरी
है, प्लीज, हो गया
बढ़ाने वाला वो है।
बात,
आप लोग का, हो गया हो गया
आप अध्ययन
भारतीय जनता
हो गया,
करके
पार्टी में
please
आइए, अभी कल ही
अटल जी कहाँ है,
thank you thank you, शांत रहिए अब
अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में
मुरली मनोहर
आप लोग।
हमारे भारत देश का
जोशी कहाँ, उनकी चर्चा कौन करेगा?
ठीक है
अरे भारतीय जनता पार्टी
न्यायाधीश मुक्त हुआ है, थोड़ा अध्ययन
ठीक है भार्गव जी और
के लोग
अध्यापन करके
देशबंधु जी प्लीज, संजय भाई
रखे रखाए आकर के भाषण देगा
ज्ञान अर्जित करके आइएगा,
ठीक है, प्लीज
गवर्नर पे।
व्यर्थ की बातें
अगर
प्लीज प्लीज
नहीं
इन्होंने विकास
प्लीज प्लीज
जरा करिए।
किया होता तो आज इनको यहाँ टीवी में आकर इस तरह भाषण देने की जरूरत नहीं पड़ती इनको।
भार्गव जी, ठीक है दयाराम भाई, आ गई आपकी बात, आ गई आपकी बात, आ गई। संजय भाई, आपने सुना अभी देशबंधु जी को और उन्होंने जिस तरह से अपनी बातें कही, कितना आप उससे सहमत हैं?
जी देखिए, एक ही बात सही है इनकी बात, एक ही बात से मैं केवल सहमत हूँ कि उत्तर प्रदेश की जनता बेवकूफ़ नहीं है, और उत्तर प्रदेश की ही नहीं पूरे देश की जनता बेवकूफ़ नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
रहा संख्या का दावा, तो संख्या का दावा करना जो है ये तो भारतीय जनता पार्टी से ही सभी ने सीखा।
हम्म ये लोग ने अपनी अपनी संख्या गिना दी, आपकी संख्या के बारे में सोचे नहीं रहे।
ये जिन प्रदेश में, सुन लीजिए, भारतीय जनता पार्टी जिस भी प्रदेश में जाती है, और उससे पहले पश्चिम बंगाल में गई थी, वहां भी संख्या का जोर मारा भारतीय जनता पार्टी ने मारा।
हम्म
नेताओं को तोड़ना दूसरे दल से ला के और उस तोड़ फोड़ को आदर्श बताना, ये भी भारतीय जनता पार्टी ने सिखाया है।
हम्म हम्म हम्म
आदर्श राजनीति की जो नींव, जो कहा जाता था चाल चरित्र चेहरा, जिसकी बात भारतीय जनता पार्टी करती थी, वो शायद पिछले 7.5 साल में जब से माननीय मोदी जी देश में आए हैं, भारतीय जनता पार्टी भूल चुकी है।
हम्म हम्म हम्म
और मोदी जी के आने के बाद किसी के अंदर हिम्मत नहीं है कि चाल चरित्र चेहरा की बात करे।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी जो करती है वही सही है, किसी को भी ले आओ, वो चाहे भ्रष्टाचारी हो, चाहे आतंकवादी हो, चाहे जो हो, उसको ले आओ।
हम्म हम्म
और जब भारतीय जनता पार्टी ले लेती है तो वो एकदम शुद्ध हो जाता है वॉशिंग मशीन से।
वो इनके क्या सब दूर हो जाते, गंगा जल से नहा लेते, पवित्र हो जाते।
हम्म
और जब वो अगर छोड़ के जाता है तो उसको नैतिकता की दुहाई कि हमारे दल ने बहुत कुछ किया तब तक याद नहीं आया।
हम्म
अरे भैया, भारतीय जनता पार्टी में अभी योगी जी 5 साल मुख्यमंत्री थे और अभी 8 महीना पहले योगी जी को हटाने की पूरी तैयारी थी।
हम्म
वो तो योगी जी का अपना बाहुबल था कि केंद्रीय नेतृत्व फेल हो गया और योगी जी बने। अब योगी जी के पक्ष में कसीदे पढ़े जा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता और उनके प्रवक्ता सब लोग पढ़ रहे हैं।
हम्म
लेकिन हकीकत यही है, अगर काम किया होता तो वो अपने काम गिना रहे होते।
हम्म हम्म
क्यों उनको आवश्यकता पड़ गई? जब विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है उसको क्यों आवश्यकता पड़ जाती है दूसरे दल में तोड़फोड़ करने की?
हम्म हम्म
उसको चुनाव के ही समय ये आवश्यकता क्यों पड़ती है? मान लीजिए किसी को ज्वाइन कराना है उसको तुरंत, तो ये उन्होंने सिखाया है और ये भारतीय लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरनाक है, नुकसानदेह है।
हम्म ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
और कांग्रेस इससे अलग, कांग्रेस बात कर रही है कि उत्तर प्रदेश को आगे ले जाना है, यहाँ के नौजवानों की बात कर रही है और महिलाएं यहाँ जो उत्तर प्रदेश में महिलाओं के साथ जो होता रहा है और जो पिछले 2 सालों में हुआ, प्रियंका जी गांधी लड़ी, खास तौर से महिलाओं को ऊपर लेके चल रहे हैं, जिसमें न जात की बात है, वहां रोजगार की बात है, वहां किसान के आय की बात है, वहां कल कारखाने लगाने की बात है, सड़कों को दुरुस्त करने की बात है, किसान आय की बात है।
ठीक है सर, ठीक है, आ गई आपकी बात, आ गई, ठीक है, ठीक है सर, प्लीज, ठीक है। शिखर अग्रवाल, आपने दयाराम भार्गव की बात सुनी, क्या जवाब है?
मैं तो बुद्धि शुद्धि करने के लिए दयाराम भार्गव जी के लिए ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि उनके स्मरण शक्ति को, उनकी नैतिकता को, उनके भाईचारे प्रेम को शुद्ध करे बहुत ज्यादा।
क्यों उन्होंने आरक्षण की बात कह दी तो उनकी बुद्धि खराब है।
और 350 मैं तो चाहूंगा ईश्वर उनकी बुद्धि शुद्धि ठीक करे।
अरे भाई सुने, अरे सुनिए सुनिए भाई, आपके ही नेता के बयान है, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं।
और क्योंकि बड़े भाई हैं ओम प्रकाश राजभर जी, इनकी जो 3 जातियां हैं, भर, राजभर और पासी, हमने उनके लिए भी आरक्षण 17 जातियों में अर्जी में मांगा हुआ है। और जल्द ही आरक्षण उत्तर प्रदेश में जो वास्तव में हकदार है उस समाज को मिलना चाहिए और वो मिलेगा।
निषाद समाज ने माना है कि आरक्षण नहीं तो वोट नहीं। उत्तर प्रदेश का निषाद जो थाना है, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं।
ये निषाद पार्टी को उत्तर प्रदेश की जनता से वादा है।
उसी भीड़ की सभा में निषादों ने ये मन बना लिया है कि संजय डॉक्टर संजय निषाद हम लोगों के साथ धोखा किए हैं।
और मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता को, महोदय को, कि वो अपनी मैसेज दें अपनी पार्टी के अंदर
भारतीय जनता पार्टी पिछड़ों
ठीक है प्लीज,
कि परिवार को
की, दलितों की
ठीक है ठीक
संभालने में समाजवादी
हितैषी नहीं है।
है, हो गया आप लोग का,
पार्टी ज्यादा वक्त बिताए
भारतीय जनता पार्टी जो पिछड़ों के
हो गया,
तो देश को हम संभाल लेंगे।
27 करोड़ आरक्षण खाने का काम किया।
ठीक है ठीक है प्लीज, हो गया। हाँ मीसम जैदी क्या कहना चाह रहे हैं, जल्दी से अपनी बात पूरी कीजिए।
भारतीय जनता पार्टी 22.5% SC ST का जो हक लूटने का काम किया।
ठीक है भार्गव जी, ठीक है ठीक है Bhargav ji, please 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 Dayaram भाई, आ गई बात, आ गई आपकी, आ गई बात, आ गई, मीसम जैदी को बोलने दीजिए।
जब इसी शिक्षक भर्ती घोटाले में भारतीय Janata party लोगों का आरक्षण खाती है, तब हमारे ये क्या नाम अग्रवाल भाई कहाँ चले जाते हैं? अरे कम से कम उत्तर प्रदेश के 24 करोड़ लोगों को ये तो बताने का काम करिए
ठीक
मेरी बात
कि
है भाई प्लीज
सुनिए,
इन लोगों के साथ हक अधिकार जो लूटा
दयाराम भार्गव जी,
जिस
गया योगी सरकार में, इसकी चर्चा क्यों नहीं करते हैं?
भार्गव साहब प्लीज, ठीक है भार्गव साहब प्लीज, हाँ
जिस गृह मंत्री को जिसका बेटा किसानों का कातिल था, लगातार भारतीय जनता पार्टी सीने से लगा के घूमती रही और उस भारतीय जनता पार्टी ने भय में उनको स्टार प्रचारक ना बना के जनता के बीच भेजने की हैसियत नहीं हुई। आप यहीं से आप समझ लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी की कथनी करने में कितना फर्क है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जानती है कि इनके गृह मंत्री अगर जनता के बीच में चले गए तो उनका क्या हालत होगा और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की क्या हालत होगी।
ठीक है दयाराम, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ देशबंधु जी क्या जवाब दे रहे हैं?
आपने अभी प्रधानमंत्री पर आक्षेप लगाया। मैं अपने समाजवादी मित्र को और मेरे जो कांग्रेस मित्र हैं बता दूं, आप बताइए राम मंदिर जैसा मुद्दा आपने 400 साल तक राजनीति की और 70 साल तक आपकी सरकार, आपने क्यों नहीं सुधार दिया?
अरे वो तो सुप्रीम कोर्ट ने बनवाया है, फिर वही
अरे सुनिए, सुनो
धारा
राम मंदिर का
सुनो भाई देशबंधु जी,
370 का मुकाबला
राम
मुद्दा लेकर बैठ गए।
आपने क्यों
मंदिर आपने
सुप्रीम कोर्ट ने
नहीं कर दिया?
सुधारा है।
भगवान
सर्जिकल स्ट्राइक
बनवाया है, देश की
राम का मंदिर जो
आपने
125 करोड़
राम
है
की जनता
क्यों नहीं करा दिया?
डॉक्टर
ने मिलकर के
मंदिर
भीमराव
बनवाया।
राम
अम्बेडकर का बना
हाँ,
मंदिर आपको असंभव
हुआ संविधान से बना है। भारतीय
वही
मंदिर का डिसीजन
जनता पार्टी के
आ गए आप राम मंदिर
उसे आपने क्यों नहीं
प्रधानमंत्री ने
को
किया?
इश्तेहार में से नहीं
लिया
और
लेकर के आ
है।
बना है।
गए।
रही बात धरातल की
राम
लेकिन इस चीज को
बात,
मंदिर का प्रधानमंत्री ने डिसीजन लिया है।
देखिए, अगर भारतीय जनता
कांग्रेस
अरे झूठा जुमलेबाजी छोड़िए,
पार्टी राम की बात करती है तो राम को लाने
15
पार्टी की
वाले कांग्रेस के
लाख रुपए लाइए,
ऊपर
महासचिव को क्या हो गया?
लोग
बुलेट
से लेके
थे।
ट्रेन चलवाइए,
आदरणीय
प्रधानमंत्री
राष्ट्रपति की बात
स्वर्गीय क्या नाम है
से लेके प्रवक्ता तक
15 लाख रुपए लाइए, बुलेट
महात्मा गांधी
हर आदमी जुमलेबाज।
ट्रेन चलवाइए
राम मंदिर आपने
उनके
और 4 लाख नौकरियां
निर्णय लिया है,
पार्टी के दो
दीजिए। ये सब चीजें तो हम
हाई कोर्ट में क्यों नहीं ले लिया?
प्रधानमंत्रियों की हत्या हो गई,
जाने भारतीय जनता पार्टी ने किया।
उत्तर प्रदेश में सरकार थी,
कैसे प्रधानमंत्री जैसी सुरक्षा
काला
बार बार चर्चा करते हैं,
की बात लीक हो गई?
धन वापस
मैं उनसे
उनका नैया भी
लाइए,
पूछना
कहीं रुचि
उत्तर
चाहता हूं, मैं
नहीं है।
प्रदेश में सरकार थी 90 से लेके
अपने कांग्रेस के मित्र से पूछना चाहता हूं,
तो नहीं होगा, काला धन वापस
2000 के बीच में राम
जिसकी खुद की
लेकर के आइए,
मंदिर में आपने क्या किया?
पार्टी के दो प्रधानमंत्रियों के साथ
अरे झूठा और जुमलेबाजी
नहीं काला धन वापस
इतना बड़ा घटना हो गया,
छोड़िए,
लेकर के आइए,
धरातल पे
आइए मुद्दे पे।
रोजगार
आपकी टीम कहीं
5 साल
बेरोजगारों को नौकरी दिलवाइए।
नहीं है।
में क्या किया है भारतीय जनता पार्टी ने, बताइए।
30 साल में आपने कुछ नहीं किया, वही 10 साल तक
राम
कुछ नहीं
मौन प्रधानमंत्री रहे।
मंदिर के नाम पे कटोरा थामना छोड़ दीजिए, नहीं मिलने वाला है।
बताइए, धरती से लेके आकाश तक सब बेच डाला, घोटालों की सरकार होके रह गई।
अगर राम मंदिर आपने बनवाया तो योगी भागे नहीं होते गोरखपुर।
आज वही उत्तर है, जवाब आपको देगा।
अगर राम मंदिर आपने बनाया, राम मंदिर के जमीन के नाम पे घोटाला किया है, राम जन्मभूमि के जमीन के नाम पे घोटाला किया है भारतीय जनता पार्टी ने, केवल घोटाला जमीन के नाम पे किया राम मंदिर के।
आपके पास प्रत्याशी नहीं है, आपके पास 403 सीटों के लिए प्रत्याशी नहीं है। और आपने 70 सालों में देश को जो दुर्गति की, उसका खामियाजा है कि उत्तर प्रदेश से आप बाहर हो गए।
सुप्रीम कोर्ट का फैसला है राम जन्मभूमि के मंदिर के नाम पे।
आपके राजकुमार रायबरेली सीट छोड़कर केरला चले गए। आप उत्तर प्रदेश में अब आपका कोई जनाधार नहीं है।
मोदी छोड़ के कहां से आए हैं?
10 मार्च को आएंगे।
मोदी बनारस में कहां से आए हैं?
मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं।
गुजरात मॉडल लेके आए हैं बनारस में, वहां से लड़े हैं।
सर्जिकल स्ट्राइक कर दी, कल अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में न्यायाधीश ने उसने कर दिया, अस्थायी सदस्यता मिल गई।
दूसरा लड़े तो पलायन, और आप लड़े तो वो जो है राष्ट्रवाद है।
राष्ट्रवाद और देशभक्ति की बात, प्रधानमंत्री की सुरक्षा में आपने सेल लगा दी।
ज्ञान बता रहे हैं, आपका ज्ञान अंतिम ज्ञान है, बाकी देश की जनता मूर्ख है।
चन्नी
मोदी गुजरात मॉडल के बाद आके बनारस में लड़ते हैं, वो सही है।
के घर के ओएसडी से आज भी पैसे निकल रहे हैं। और अभी घोटालों की सरकार देखिएगा।
चलिए ठीक है, ठीक है, हो गया,
और
अरे
समय
चन्नी जी ने
आपके
हो गया,
संवैधानिक रहते हुए प्रधानमंत्री की जान पर हमला किया।
यहाँ तो जो पैसे निकलते हैं जांच भी नहीं होती है।
ये बात कितनी शर्मसार है, ये जनता सब जानती है और जनता जनार्दन सब आपको जवाब दे देगी।
देवेंद्र सिंह को कैसे छोड़ दिया गया? पुलवामा हमले का मास्टरमाइंड देवेंद्र सिंह किसके राज में छोड़ा गया?
2014 से पहले सरसों का तेल जो है नितिन भाई 70 रुपया हुआ करता था, आज
आप ये
एनआईए
200 रुपये है।
बताइए,
जांच किसने कराई थी?
रिफाइंड 75 रुपए था, 145 हो
प्रियंका
अरे
गया।
वाड्रा जी संवैधानिक पद
जाने दीजिए निजी हमने
अरहर का दाल 65 रुपए
पर थी कि
छोड़ के,
था, 120 हो गया।
प्रधानमंत्री की
छोड़िए जाने दीजिए।
और मसूर की दाल जो है 60 रुपए
खबरें उन तक पहुंच गई।
प्रियंका गांधी
140 हो गया।
चन्नी जी स्वयं
वाड्रा कहीं नहीं पहुंचे
उड़द
क्यों नहीं है?
हैं,
की दाल जो है 88 था,
ठीक है, please, thank you
जाने दीजिए।
190 हो गया।
thank you thank you,
आप बताइए,
अपने काम का जवाब दीजिए,
समय हो गया है,
इसी तरह चना का दाल 90
काम का
समय हो गया,
था,
जनता
आप सभी
185
बताएगी, जनता
ठीक है,
हो गया। मूंग का
होशियार है।
please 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 please, thank you आप सभी का।
दाल जो है 70 रुपए था, 145 हो गया। आप बताइए, इस सरकार में महंगाई से जनता त्रस्त है।
ठीक है भार्गव साहब, समय हो गया है, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद इस डिबेट में जुड़ने के लिए और अपना अपना पक्ष रखने के लिए।
सिलेंडर 400।
तो उत्तर प्रदेश का चुनाव है और चुनाव को देखते हुए जो राजनीतिक पारा वो काफी गर्म है, चाहे वो चौराहे की बात कर ली जाए जहां पर राजनीतिक पार्टियों से जुड़े हुए लोग बैठते हैं वहां पर भी, और चाहे वो डिबेट जैसे मंच पर भी। लगातार मुद्दों पर चर्चाएं हो रही हैं, लगातार कोशिशें यही हैं कि अब कैसे जनता का वोट अपने पाले में खींचना है, क्योंकि लगभग सब कुछ तो तय हो गया है, जो रिजल्ट की तारीख है वो भी तय हो गई है, बस तैयारी किस चीज की है कि वोट अपने पाले में कैसे खींचा जाए उसकी, और उसका रोड मैप भी लगभग तैयार है। फिलहाल अहम बात यह है कि इस चुनाव के साथ साथ जो ओमिक्रॉन है, कोविड का तीसरा वेरिएंट, ये भी काफी तेजी से पैर पसार रहा है। तो मेरा आप सबसे यही अपील है कि अपने चेहरे पर मास्क पहने रहिएगा, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करिएगा और पब्लिक गैदरिंग से थोड़ी दूरी बनाकर रखिएगा। आज की डिबेट में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।